हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। आज का जो हमारा प्लान रहेगा वो है हमारा तीस फीट बाय साठ फीट का प्लान, यानी कि फ्रंट जो रहेगा वो हमारा तीस फीट का रहेगा, लंबाई जो रहेगी वो हमारी साठ फीट की रहेगी। ठीक है, अगर प्लॉट साइज़ की बात करें तो हमारा 1800 स्क्वायर फीट का प्लॉट है। गज में बात करेंगे तो हमारा 200 गज का प्लॉट है। वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा इसका एक मंजिल बनाने में कितना खर्चा आएगा, कितने कॉलम्स इसके अंदर दिए जाएंगे, कॉलम साइज़ क्या रहेगा, आउटर वॉल और इनर वॉल क्या रहेगी, ये सब मैं आपको वीडियो की लास्ट में बताऊंगा। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अब बात कर लेते हैं डायमेंशंस की, तो स्टार्ट करते हैं कार पार्किंग एरिया से। तो यहाँ पर आपको एक कार पार्किंग एरिया मिलेगा 12 फीट बाय 18 फीट 6 इंच की, यहाँ पर आपको कार पार्किंग मिलेगी। इसी के जस्ट सामने यहाँ पर आपको एक छोट पाँच फीट चौड़ा लॉन एरिया मिलेगा, गार्डन एरिया मिलेगा और इसी के बराबर में यहाँ पर आपको मिलेगा ड्राइंग एरिया, जो गेस्ट होंगे वो यहाँ पर बैठ सकते हैं। ग्यारह फीट बाय ग्यारह फीट दस इंच बाय बारह फीट का यहाँ पर आपको ड्राइंग एरिया मिलेगा। इस ड्राइंग एरिया के साथ आपको मिलेगा अटैच टॉयलेट बाथरूम चार फीट बाय बारह फीट का, आप यहाँ देख सकते हो। इसके जस्ट बराबर में यहाँ पर हमने स्टेयर्स प्रोवाइड किए हैं, तीन फीट चौड़ी स्टेयर्स प्रोवाइड किए, तो यहाँ से आप अपने फर्स्ट फ्लोर पर आ सकते हो। ठीक है, जैसे आप मेन एंट्री से एंटर करते हो तो यहाँ पर हमने प्रोवाइड किया कॉमन टॉयलेट बाथरूम, चार फीट बाय सात फीट का यहाँ पर आपको कॉमन टॉयलेट बाथरूम मिलेगा। इसके जस्ट बराबर में आपको मिलेगा किचन, तो ये हमारा सात फीट बाय आठ फीट आठ इंच का यहाँ पर आपको एक किचन मिलेगा। इस किचन की विंडो हमारे ओटीएस से कनेक्ट है, तो ये जो पोर्शन है हमारा ओपन पोर्शन है और तीन फीट चौड़ी विंडो हमने यहाँ पर किचन की प्रोवाइड कर रखी है। तो इसकी जो भी स्मेल होगी किचन की वो इसके थ्रू पास आउट हो जाएगी। ये हमारा वॉश एरिया है, तीन फीट बाय तीन फीट आठ इंच का यहाँ पर आपको एक छोटा सा वॉश एरिया मिलेगा। ठीक है, जैसे आप एंट्री करते हो तो यहाँ पर आपको मिलता है एक डाइनिंग एरिया का पोर्शन, तो नौ फीट ग्यारह इंच बाय सोलह फीट चार इंच का यहाँ पर आपको डाइनिंग एरिया मिलेगा। इसके जस्ट सामने आपको मिलेगा फर्स्ट बेडरूम। ये हमारा पहला बेडरूम है, दस फीट ग्यारह इंच बाय ग्यारह फीट का यहाँ पर आपको पहला बेडरूम मिलेगा। इस बेडरूम के बराबर में आपको मिलेगा एक पूजा एरिया, पाँच फीट बाय पाँच फीट एक इंच का, आप यहाँ देख सकते हो। और इस बेडरूम की जो विंडो हमने प्रोवाइड कर रखी है अपने ओटीएस से कनेक्ट कर रखी है, चार फीट चौड़ी विंडो हमने यहाँ पर दी है। तो ये हमारा ओटीएस है, चार फीट बाय पाँच फीट एक इंच का यहाँ पर आपको ओटीएस मिलेगा, यानी कि ये आपका ओपन स्पेस है। ठीक, वॉश एरिया के बराबर में अगर हम बात करें तो ये हमारा वॉश एरिया का पोर्शन है, दस फीट बाय बारह फीट का यहाँ पर आपको वॉश एरिया मिलेगा। सॉरी, तो ये हमारा दस फीट बाय बारह फीट का यहाँ पर आपको बेडरूम मिलेगा। ये हमारा बेडरूम है सेकंड। ठीक है, इसकी विंडो हमने ओटीएस से कनेक्ट कर रखी है, तो तीन फीट चौड़ी विंडो हमने यहाँ पर दी है। फिर बात कर लेते हैं अपने मास्टर बेडरूम्स की, तो ये हमारा मास्टर बेडरूम है। इस मास्टर बेडरूम के साथ आपको मिलेगा अटैच्ड टॉयलेट बाथरूम और इसी मास्टर बेडरूम में से हमने डोर प्रोवाइड किया अपने ओटीएस में आने के लिए। तो तेरह फीट बाय तेरह फीट दो इंच का यहाँ पर आपको मास्टर बेडरूम मिलेगा और चार फीट बाय सात फीट का यहाँ पर आपको एक कॉमन वो अटैच टॉयलेट बाथरूम मिलेगा और जो आपका ओपन स्पेस है वो चार फीट बाय पाँच फीट दस इंच का आपको यहाँ पर ओपन स्पेस मिलेगा। फिर बात करते हैं अपने सेकंड मास्टर बेडरूम की, तो ये हमारा सेकंड मास्टर बेडरूम है।
ग्यारह फीट पाँच इंच बाय पंद्रह फीट का यहाँ पर आपको सेकंड मास्टर बेडरूम मिलेगा। तो ये था हमारा तीस फीट बाय साठ फीट का प्लान। इसकी आउटर वॉल हमने चार इंच की, वो नौ इंच की रखी है, इनर वॉल हमने चार इंच की रखी है। अट्ठारह कॉलम्स हमने इसके अंदर प्रोवाइड किया है, नौ इंच बाय बारह इंच के कॉलम्स हमने इसके अंदर दिए हैं, ठीक है। और सत्ताईस लाख रुपए आपका इसका एक मंजिल बनाने में खर्चा आ जाएगा। तो ये था हमारा आज का प्लान। आशा करता हूँ आपको प्लान पसंद आया होगा। अगर प्लान पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मुलाकात होती है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।